Hello everyone, welcome back to edu-mania. तो आज के इस वीडियो में हम लोग Atos की तरफ से आए हुए जॉब नोटिफिकेशन के बारे में बात करने वाले हैं। साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, और साथ ही साथ यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस के बारे में बताया गया तो उसे भी हम लोग देखेंगे। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं जॉब नोटिफिकेशन के बारे में। लेकिन जॉब नोटिफिकेशन में आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर कि आप वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि इस तरह के जॉब अपडेट जो भी मैं अपलोड करूं सबसे पहले आप लोगों को पता चले और आप जल्द से जल्द इसके लिए अप्लाई कर सको। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं जॉब नोटिफिकेशन के बारे में। तो जॉब नोटिफिकेशन में बात करने से पहले सबसे पहले हम लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं। तो जब मैं एक लिंक आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा, जैसे आप लोग उस लिंक पे क्लिक करोगे तो सबसे पहले आप लोगों को एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का एक पेज ओपन होगा, जहां से आप लोग उस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो, जहां पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के कंप्लीट लिस्ट आप लोगों को मिले। जब आप लोग उसे क्लिक करके आगे बढ़ोगे तो एक और लिंक, एक और पेज आप लोगों को दिखेगा जो कि गाइडलाइन का पेज होगा, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा वो पीडीएफ क्या है, क्या क्या गाइडलाइंस है। उसके बाद आप लोग इस पेज पे आओगे जो आपकी स्क्रीन पे अभी दिख रहा है, जहाँ पे आप लोग हर एक डिटेल को फिल कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की यदि बात कर लेते हैं तो ये पीडीएफ Atos की तरफ से आप लोगों को मिल जाएगा, इजीली आप लोग उसे डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे हम लोग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की यदि बात करें तो 2021 फुल टाइम ग्रेजुएट ओनली यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मीन्स यदि आप 2020 या फिर 2022 में पास आउट होने वाले हो तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो। यदि हम लोगों को कोर्स एंड स्ट्रीम की बात करें तो BE BTech, computer science, information technology, MCA, computer application, ये सभी कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल हैं। एग्रीगेट की बात करें तो मिनिमम 60% आपके टेंथ ट्वेल्थ अंडर ग्रेजुएट में होने चाहिए, नो एक्टिव बैकलॉग और minimum maximum 1 year of education gap यदि है तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल हो। ड्राइव की यदि हम लोग बात करें तो कम्प्लीटली ऑनलाइन या फिर वर्चुअल होने वाला है, तो इसके लिए आप लोगों को कहीं भी फिजिकल जाने की ज़रूरत नहीं है। आपके घर बैठे बैठे आपके सिस्टम के थ्रू आप लोग कंप्लीट प्लेसमेंट प्रोसेस में इन्वॉल्व हो सकते हो। इसके अलावा कुछ प्रीरिक्विजिट्स हैं यहाँ पे, good written and verbal English skills, flexible to work in any shift, job location आपका पुणे, मुंबई, चेन्नई और भी बहुत सारी जगह है यहाँ पे आपका हो सकता है। तो ये सभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था, तो ये सभी सबसे पहले डिस्कस करना जरूरी था। तो यहाँ पे यदि आप लोग 2021 के अलावा किसी और भी ईयर में पास आउट कैंडिडेट हो तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। इसके अलावा यदि हम लोग गाइडलाइंस की बात करें तो ये पेज भी आप लोगों को मिल जाएगा, ये कंप्लीट पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा जब आप लोग इसके लिए अप्लाई करोगे, जो लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो यहाँ पे बेसिकली ये जो फॉर्म जहाँ पे आप लोग इसे फिल करोगे तो इसके रिगार्डिंग आप लोगों को ये गाइडलाइंस मिलेंगे। तो यहाँ पे आप लोगों को दिख लेगा prefix, last name, date of birth, father's first name, mother's first name, mobile number, email ID, city, pin code, nationality, ये सभी चीज़ आप लोगों को कैसे फिल करना है, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको बताया गया। एजुकेशनल डिटेल में यदि आप लोग पोस्ट ग्रेजुएट हो तो ये सभी चीज़ें, अंडर ग्रेजुएट हो तो आप लोग इसे डिटेल में पढ़ लेना। I don't think so कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट या फिर बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है जिसे मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है, आप लोग इसे आसानी से समझ सकते हो।
अब अप्लाई करने के लिए आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहाँ पे आप लोगों को लिंक मिलेगा, उस पर आप लोगों को क्लिक करना है। दो पेज आप लोगों को दिखेंगे, पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का, सेकंड गाइडलाइंस का। उसके बाद आप लोगों के सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सिंपली आप लोगों को कुछ बेसिक्स डिटेल डालने हैं, जैसे Aadhaar, PAN, first name, last name, father's name, mother's name, gender, email ID, marital status, mother tongue, ये सभी चीज़ें और कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आप लोगों को डालना है। देन नेक्स्ट यहाँ पे क्लिक करना है। इसके बाद आप लोगों का एजुकेशनल पेज खुल जाएगा, जहाँ पे आप लोगों को एजुकेशनल डिटेल डालने होंगे। देन फाइनली आप लोगों का सीवी का एक पेज खुल जाएगा, जहाँ पे आप लोगों को अपने रिज्यूमे या फिर सीवी अपलोड करना है और फाइनली आप लोग इसे सबमिट कर दोगे। जैसे ही आप लोग सबमिट करोगे आप लोगों को एक्नॉलेजमेंट ईमेल आ जाएगा, आई थिंक जिसमें एक आप लोगों का यूनिक आईडी भी होगा। इसके आगे जो भी कम्युनिकेशन आपसे होगी, यदि आप लोग शॉर्ट लिस्टेड होते हो इस प्लेसमेंट प्रोसेस में, तो वो आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी के थ्रू हो जाएगा। पे पैकेज के बारे में यहाँ पे कुछ भी नहीं बताया गया है। साथ ही साथ जो जॉब रोल है वो Software Engineer का है, तो इसके हिसाब से आप लोग तैयारी कर सकते हो, इसे फॉर्म फिल कर सकते हो। प्लेसमेंट प्रोसेस क्या होगा, ये सभी चीज़ें आपको आपके रजिस्टर्ड ईमेल के थ्रू आपसे कम्युनिकेट किया जाएगा। तो ये सभी चीज़ें थी इस जॉब रिलेटेड अपडेट, इस जॉब अपडेट से रिलेटेड। तो यदि आज का वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि बहुत सारे इस तरह के वीडियो अभी और भी आने वाले हैं रेगुलर बेसिस पे, तो आप कोई भी अपॉर्चुनिटी मिस ना करो। एंड, uh, इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स को डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करना ना भूलो, इसमें टेलीग्राम चैनल का लिंक है हमारे, और भी बहुत सारे जॉब अपॉर्चुनिटी का लिंक आप लोगों को वहाँ पे मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप लोग बहुत सारे डिफरेंट कंपनी के जॉब ओपनिंग का हिस्सा बन सकते हो। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। Lastly thanks for watching.